Hello Friends, Welcome Back to Parenting India छोटे बच्चों में जो सबसे common problem में वो है गैस का बनना अगर बच्चा अचानक से रोने लगता है और आप बच्चे के पेट पर हाथ लगा के या हलका सा दवा के देखते हैं और बच्चे का पेट टाइट है तो इसका मतलब है बच्चे को गैस बन रही है जिसकी वज़ा से बच्चा रो रहा है और बच्चे की गैस को हम नैचुरल तरीके से ही ठीक कर सकते हैं इसलिए आज की वीडियो में हम बताएंगे 7 Home Remedies बच्चे की गैस को ठीक करने के लिए वीडियो को पूरा देखी क्योंकि वीडियो के एंड में हम बताएंगे कि क्या बच्चे को हमें गैस को ठीक करने के लिए ग्राइब वाटर या फिर घुट्टी या इस तरह की कोई भी चीज देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए तो दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो First Home Remedy है हींग का पेस्ट हींग का पेस्ट आप घर पर बनाने के लिए एक चमच पानी लीजे उसमें एक छुटके हींग डालिए और इसे गरम करिए इसके बाद गैस को बंद कर दीजे इसे थोड़ा थंडा होने दीजे अब इस पेस्ट को बच्चे की नावी पर और पेट पर अपलाई करिए इससे बच्चे की गैस तुरंग पास हो जाती है और कुछ बच्चे तो इसके साथ मोशन को भी पास कर देते हैं जिससे बच्चे की गैस में बहुत आराम मिलता है बस आपको इस बात का ध्यान लखना है कि ये ज़ादा गरम ना हो आप इसे डेली भी बच्चे के अपलाई कर सकते हैं specially शाम के टाइम पर क्योंकि शाम के टाइम पर बच्चे थोड़े क्रेंकी हो जाते हैं उनके गैस बनने लगती है इसलिए आप इसे शाम के टाइम पर डेली लगा दीजे बच्चे के पेट पर तो बच्चा आराम से रात को सोएगा निक्स्ट है अजवाइन का सीख अजवाइन का सीख बनाने के लिए एक तवा लीजे इस पे दो बड़े चमच अजवाइन डालिए और इसे भुनने दीजे जब इसमें से धुआ निकले तो एक कपड़े को इस को आने दीजे इस कपड़े से बच्चे के पेट की सिकाई करिए इससे भी बच्चे की गैस बहुत जल्दी पास हो जाती है निक्स्ट है जाइफल जाइफल बच्चे के सर्दी जुखाम खासी में तो हेल्प करता ही है साथ ही साथ अगर बच्चे को गैस हो रही है या दीजे और अगर बच्चा six months से छोटा है तो उस case में जाइफल को कूट कर पाउडर बनाईए और एक चुटकी पाउडर लीजे उसमें थोड़ा सा देशी घी में लाईए और बच्चे के पेट पर उसे लगा दीजे नाभी के आसपास के एरिया में इससे बच्चे की गैस ब इससे बच्चे के पेट पर लगाईए और circular motion में बच्चे की मालिश करिए इससे बच्चे के गैस में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है नेक्स्ट है जब भी आप बच्चे की मालिश करते हैं तो बच्चे को थोड़ी थोड़ी exercise जरूर करवाईए जैसे stretching होना या बच्चे के हाथ को फोल्ड करना बच्चे के पैरों को फोल्ड करना इस तरह की exercise जब हम बच्चे को कराते हैं तो बच्चे की गैस कम बनती है और अगर बनती भी है तो जल्दी पास हो जाती है अपने आपी next है बच्चे को tummy time जरूर दीजे यानि बच्चे को पेट के बल लिटाईए बच्चे को जब हम पेट के बल लिटाते हैं तो उससे बच्चे की गैस आराम से पास हो जाती है इसलिए जब भी आपको लग रहा है कि बच्चे को गैस हो रही है तो उसे पेट के बल लिटा दी इस से बच्चे की guest पास हो जाएगी निच्ट है आप बच्चे को सुहागा खि лाईए सुहागा जिसे बोरेक्स कहा जाता है इसे शिक्स मढ़ंट से बड़े बच्चे को खिला सकते हैं ये बच्चे की guest को बहुत जल्दी ठीक कर देता है लेकिन इसमें कुछ impurities मिली होती है इसे हटाने के लिए आपको इसे बच्चे को proper तरीके से खिलाना है इसके लिए आप एक तवा लीजे उस पे कुछ पीस सुहागे के डाल दीजे यह फूलने लगेगा तो एक मिनिट के बाद गैस को बंद कर दिए फून और इसे पीस लिजे पीसने के बाद इसे छान लीजे और फिर एक चुटकी सुहागा एक चमश दूद में मिलाके जो भी दूद बच्चा पीता है, breast milk पीता है या formula milk पीता है, उसमें मिला के बच्चे को खिला दीजे इसे बच्चे की gas बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी पर regular आपको इसे बच्चे को नहीं देना है, जब बच्चे को बहुत ज़ादा gas बन रही है उस case में ही बच्चे को इसे खिलाईए Next है, six months से छोटे बच्चे को जब भी आप दूद पिलाते हैं तो उसके बाद बच्चे को डखाज जरूर दिलवाईए इसके लिए आप बच्चे को कंधे पर लीजे और उसकी पीट को हलके हलके हातों से सहलाईए इससे बच्चे की डखा निकल जाएगी क्योंकि जब भी बच्चा दूद पीता है तो उसके संग कुछ हवा अंदर चली जाती है जो बच्चे के पेट में गैस बना देती है Next है, अजवाईन का पानी अजवाईन का पानी बनाने के लिए आपको चाहिए एक कप पानी, इसमें दो बड़े चमच अजवाईन के डाल दीजे और इसे 5-7 नट तक बॉइल होने दीजे गैस को बन कर दीजे और इसे छान लीजे बच्चा अगर 6 मन से बढ़ा है तो एक स्पून ये पानी अजवाईन का आपको उसे पिलाना है अगर एक साल से बढ़ा है तो उस केस में 2 स्पून अजवाईन का पानी आपको बच्चे को पिलाना है इससे बच्चे को गैस में तुरंत आराम मिलेगा अब बात करते हैं कि क्या बच्चे को ग्राइब वाटर, जनम घुटी या कोई मेडिसिन बच्चे को गैस के लिए देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए तो कुछ पेरेंट्स बच्चे को मौनिंग में ही कोई मेडिसिन, जनम घुटी या ग्राइब वाटर दे देते हैं ताकि बच्चे को दिन भर गैस ना बने बट ये प्रॉपर तरीका नहीं होता है रेगुलर बेसिस पे आपको कोई भी मेडिसिन, ग्राइब वाटर या जनम घुटी बच्चे की गैस को ठीक करने के लिए नहीं देनी चाहिए पर आप कभी-कभी अगर बच्चे के लिए ग्राइब वाटर या जनम घुटी लेना चाहते हैं तो उससे पहले ध्यान रखे कि ग्राइब वाटर एलकोहल फ्री होना चाहिए क्योंकि कई ग्राइब वाटर में एल्कॉहल मिला होता है जो बच्चों के लिए अच्छा नहीं होता और जनम घुट्टी में नैच्छल इंग्रीडियंट्स होते हैं बट इसमें चीनी काफी मातरा में मिली होती है जो एक साल से छोटे बच्चे के लिए अच्छी नहीं होती है अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंकि दोस्तो